देखो ये जो surface है ये भी Spherical Surface है, ऑब्जेक्ट रखा है denser medium में, म्यू टू में रखा है मतलब denser medium में रखा है। दूसरा Medium है म्यू वन जो कि लेस डेंसर है यानी rarer medium है। ऑब्जेक्ट से दो रेज निकली, एक रे इधर जा रही है, ऐसे जा रही है परपेंडिकुलर टू the surface. ये परपेंडिकुलर अगर इंसिडेंट हो रही है तो बिना डेविएट हुए सीधी निकल जाएगी। ये जो दूसरी रे है जो डेंसर से रेयरर में जा रही है तो नॉर्मल से दूर हट जा रही है, तो नॉर्मल से दूर हट जा रही है तो ये दोनों रे रिफ्रैक्शन के बाद तो डाइवर्ज कर रही हैं, तो ये तो कहीं आगे मिलेंगी नहीं, तो रियल इमेज तो बनेगा नहीं, तो इनको पीछे बढ़ाना पड़ेगा। ये पीछे बढ़ाया तो ये इमेज बनी, ये इमेज वर्चुअल इमेज है क्योंकि रिफ्रैक्शन के बाद लाइट रेज डाइवर्ज की हैं, इसलिए ये जो इमेज बन रही है उनको पीछे बढ़ा के हमने इमेज बनाया है, इसलिए ये वर्चुअल इमेज है। ठीक है, पॉइंट याद रहेगा। अच्छा, ये जो ऑब्जेक्ट की पोल से जो डिस्टेंस है वो माइनस you है, क्योंकि जनरली पोल को ओरिजिन माना जाता है, left side negative, right side हम पॉजिटिव मान लेते हैं। इमेज यहाँ बन रही है तो वी होगा ये निगेटिव में, centre of curvature right side में, इसलिए प्लस are होगा। ये तीनों पॉइंट क्लियर हैं। और एम पॉइंट से हमने परपेंडिकुलर ड्रॉ कर दिया है प्रिंसिपल एक्सिस पे जो कि पॉइंट एन है, और P N is almost equal to zero, जैसा कि पहले पिछले वाले डेरिवेशन में हम लोग ऑलरेडी डिस्कस कर चुके थे। P N is almost equal to zero का मतलब एन पॉइंट पी से बहुत क्लोज है, बहुत नज़दीक है। ठीक है, और एंगल ऑफ इंसिडेंस कौन सा होगा? एंगल ऑफ इंसिडेंस ये डॉटेड लाइन है, ये नॉर्मल है, ये एंगल ऑफ इंसिडेंस होगा। एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन कौन सा होगा? ये वाला एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन होगा, करेक्ट है। एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन हो गया, एंगल ऑफ इंसिडेंस हो गया। अल्फा ऑब्जेक्ट जो एंगल बना रहा है प्रिंसिपल एक्सिस के साथ, ये रे अल्फा हो गई, और इमेज जो प्रिंसिपल एक्सिस के साथ ये रे के साथ एंगल बना रही है वो बीटा। सेंटर ऑफ कर्वेचर जो एंगल बना रहा है वो गामा। तो अल्फा बीटा गामा हम लोग ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, उसको एक बार फिर से कर लेते हैं, लेकिन इस बार अल्फा बीटा गामा की वैल्यू अलग अलग होगी। जैसे मैं यहाँ लिख रहा हूँ, देखो ध्यान ध्यान से, alpha is equal to tan alpha is equal to h upon O N होगा। ओ एन की वैल्यू ऑलमोस्ट इक्वल होगी ना ओ पी के, क्योंकि पी और एन बहुत क्लोज है, करेक्ट है। और ओ पी का मतलब minus u, beta is equal to tan beta is equal to h upon क्या होगा, beta is equal to tan beta is equal to क्या होगा, h upon I N. I N को क्या लिख सकते हो, I P. I P की वैल्यू क्या होगी, माइनस we. Gamma की वैल्यू क्या होगी, tan gamma is equal to h perpendicular upon base, h upon C N. C N को क्या लिख सकते हैं, सी पी। सी पी की वैल्यू क्या होगी, plus r. Alpha beta gamma हो गया। अब स्नेल्स लॉ लगाते हैं इस इंटरफेस पे।